प्रवर्तन निदेशालय ED ने झारखंड के मंत्री rameshwar oraon के बेटे रोहित उरांव के परिसरों पर शराब घोटाले के सिलसिले में छापेमारी की। सूत्रों के अनुसार रांची, दुमका और देवघर समेत कई ठिकानों पर छापेमारी चल रही है। rameshwar oraon पूर्व आईपीएस अधिकारी रहे हैं और फिलहाल झारखंड की hemant soren सरकार में मंत्री हैं। जानकारी के अनुसार बुधवार अहले सुबह ED की एक दर्जन से ज्यादा टीम रेड के लिए निकली है। ED सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार झारखंड के 32 ठिकानों पर एक साथ छापेमारी की जा रही है। मंत्री rameshwar oraon के रांची स्थित आवास पर भी छापेमारी की जा रही है। बताया जा रहा है कि रांची में कुल सात जगहों पर ED रेड कर रही है। जामताड़ा में भी छापेमारी चल रही है। वहीं देवघर में कुल आठ जगहों पर छापेमारी की सूचना है। बताया जा रहा है कि छत्तीसगढ़ वाले सिंडिकेट को लेकर ही झारखंड में छापेमारी चल रही है। राज्य के बड़े शराब कारोबारी योगेंद्र तिवारी के कई ठिकानों पर ED की छापेमारी जारी है। देवघर में मेहर गार्डन और बिस्कोमान भवन में टीम कागजातों को खंगाल रही है। बताया जा रहा है कि शराब कारोबारी योगेंद्र तिवारी, रामेश्वर, विनय सिंह, कांग्रेस नेता मुन्नम संजय, जमीन कारोबारी अभिषेक झा सहित कई लोगों के ठिकानों पर छापेमारी चल रही है। इस संबंध में कांग्रेस नेता मुंडम संजय से जब बात करने की कोशिश की गई तो उन्होंने कुछ भी कहने से इनकार किया। वहीं उनके एक सहयोगी ने नाम न छापने की शर्त पर कहा कि ED द्वारा आवास में पेपर खंगाला जा रहा है और अंदर से गेट को लॉक कर दिया गया है, किसी के भी बाहर आने जाने पर रोक लगा दी गई है।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।